हेलो बच्चों, आज मैं क्लास सेवेंथ की हिंदी का दूसरा लेसन बाबूजी बारात में हास्य कथा समझाने जा रही हूँ। इसका प्रश्न उत्तर पहले ही मैं करा चुकी हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग याद कर लिए होंगे। इस पाठ के लेखक विष्णु प्रभाकर जी हैं। इस पाठ को लेखक ने उपहास, मजाक और आलोचना के तारतम्य द्वारा बड़े ही रोचक ढंग से प्रस्तुत किया है। इसमें मुख्य पात्र बाबू गजनंदन लाल जी हैं। उनका वजन बहुत है, वे दो मन बीस सेर के हैं, लेकिन लेखक का कहना है कि उनका वजन बहुत भारी नहीं था। वे इतना तेज चलते थे कि लोग उन्हें देख पाएँ। वे कॉलेज में पढ़ाते थे, लेकिन बस में कभी बैठते नहीं थे, क्योंकि एक बार बस में बैठने जा रहे थे तो बस के दरवाजे में फंस गए, इसलिए वे कभी बस में नहीं बैठते थे। एक बार उन्हें बारात में जाना था, तब लड़के के पिता ने इस बात को ध्यान में रखते हुए ऐसे बस की व्यवस्था की जिसके दरवाजे बहुत चौड़े थे। बाबू गजनंदन लाल एक सप्ताह पहले से ही जानते थे कि उन्हें बारात में जाना है, तो वे भोजन केवल एक समय करते थे, दूसरे समय उपवास रखते थे। उनकी कम खुराक को देखकर उनकी माताजी बहुत चिंतित रहती थीं, क्योंकि वे इस बात को नहीं जानती थीं। जब सभी बाराती बस में बैठकर रवाना हुए तो रास्ते में बस के टायर पंक्चर हो गए, इसलिए बारातियों को नीचे उतरना पड़ा। जब वे बाबू गजनंदन लाल को देखे तो कहने लगे, इसमें हाथी का बच्चा था, इसलिए बस खराब हो गई। तब इस बात से बाबू गजनंदन लाल नाराज नहीं हुए, बल्कि हंसते हुए बोले कि आप लोग बहुत समझदार हैं।
गजनंदन लाल का अर्थ होता है हाथी का बच्चा। सभी बाराती बाद में जनवासे पहुँचे तो वहाँ लड़की वाले बाबू गजनंदन लाल की ओर ही विशेष ध्यान देते हैं, उनको सभी देखते हैं। दूल्हे की तरफ़ विशेष ध्यान नहीं देते हैं। इस बात से दूल्हे को बहुत दुख होता है। भोजन परोसते समय भी पहले बाबू गजनंदन लाल के पास जाते हैं। बाबू गजनंदन लाल पर्याप्त मात्रा में भोजन करते हैं, बहुत खुश होते हैं। बच, लड़के और लड़की की शादी के उपरांत जब फोटोग्राफर फ़ोटो लेना चाहता है तो लड़की हंसती नहीं है। तब बाबू गजनंदन लाल कहते हैं, बेटा, हंसना मत, केवल एक बार मेरी तरफ़ देख लेना। जब लड़की उनकी तरफ़ देखती है, तब खिलखिलाकर हंस पड़ती है। उसी समय फोटोग्राफर कई फ़ोटो खींच लेता है। इस बात से प्रसन्न होकर वह बाबू गजनंदन लाल का भी फ़ोटो खींचता है। तब बाबू गजनंदन लाल कहते हैं कि इस फ़ोटो को मैं अपनी माँ को दिखाऊँगा। वे बारातियों के साथ बहुत हँसी मज़ाक करते हैं। सभी बड़े खुश रहते हैं। इस पाठ में गजनंदन लाल के द्वारा ही रोचकता आई है। ये कथा बहुत रोचक ढंग से प्रस्तुत की गई है। बच्चों, अब मैं कुछ प्रश्न उत्तर बताऊँगी। बाबू गजनंदन लाल कहाँ फंस गए? बस का दरवाज़ा कुछ तंग था। बाबू गजनंदन लाल बस के दरवाजे में फंस गए। बाबू गजनंदन लाल क्यों हंसे जा रहे थे? बाबू गजनंदन लाल दरवाजे में फंस गए थे। ऊपर से कंडक्टर चीख रहा था, नीचे से चढ़ने वाले चिल्ला रहे थे, इसलिए वे हंस पड़े। ज़ोर लगाने के बाद बाबू गजनंदन लाल क्या बोले? ज़ोर लगाने के बाद बाबू गजनंदन लाल बोले, देखो भाई, शोर मत मचाओ, कहीं मेरा बैलेंस बिगड़ गया तो बस उलट जाएगी। बच्चों, अभी आपके पास पर्याप्त समय है, घर में रह रहे हैं, इसलिए पढ़ाई पर विशेष ध्यान दें। जिनकी राइटिंग अच्छी नहीं है, वे प्रतिदिन एक पेज लिखें। जिनकी रीडिंग अच्छी नहीं है, चाहे इंग्लिश हो चाहे हिंदी हो, तो रोज़ एक लेसन पढ़ने का अभ्यास करें। सुलेख लिखें, अपनी राइटिंग सुधारें। बच्चों, आपके समय आपके पास इतना समय है कि आप अपनी कमियों को आराम से सुधार सकते हैं। ये समय है, ये वापस नहीं आता है। जो समय आपको मिला है उसमें अपने आप को सुधारने का प्रयास कीजिए।